शिवराज सरकार इस बार स्वतंत्रता दिवस पर एक सौ बयासी कैदियों को रिहा कर रही है, जिसकी जानकारी देते हुए गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रदेश के विभिन्न जेलों में आजीवन कारावास की सजा काट रहे एक सौ बयासी कैदियों की सशर्त रिहाई की जाएगी, लेकिन दुष्कर्म के आरोपी किसी भी बंदी को रिहा नहीं किया जाएगा। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि तय शर्तें पूरी करने वाले उम्र कैदी की सजा काट रहे बंदियों की रिहाई होगी। दुष्कर्म के आरोपी किसी भी बंदी की सजा माफ नहीं होगी। गृह मंत्री मिश्रा ने कहा कि ऐसे बंदी जिनकी सजा के विरुद्ध अपील लंबित है, उनको अपील के निराकरण के उपरांत रिहाई की पात्रता होगी, जिन्हें जुर्माने से दंडित किया जाएगा। वे यदि जुर्माना राशि 15 अगस्त 2023 तक जमा कर देते हैं तो उन्हें रिहाई की पात्रता मिलेगी। गृह मंत्री मिश्रा ने कहा, इसके अलावा जिन्हें किसी अन्य प्रकरण में जमानत प्राप्त नहीं हुई है, उन्हें विचाराधीन बंदी के रूप में रोका जाएगा। यदि कोई बंदी अन्य राज्य के प्रकरण में दंडित किया गया है तो वो संबंधित राज्य में स्थानांतरित किया जाएगा।
अभी जो 15 अगस्त आ रहा है, इस पर एक सौ बयासी आजीवन कारावास बंदियों की रिहाई की जा रही है। इसमें कुछ शर्त हैं जो मैं आपके माध्यम से और लोगों तक भी पहुंचाना चाहता हूं। ऐसे बंदी जिनकी सजा में अपील लंबित है, उनके निराकरण के उपरांत उनकी रिहाई होगी। इसी तरह से जिन्हें जुर्माना से दंडित किया गया है, वो अगर जुर्माने की राशि भर देंगे तो ही रिहाई उनकी संभव होगी। किसी अन्य प्रकरण में अगर सजा उन्हें हुई है तो उसको शेष सजा का हो जाने पर उन्हें की रिहाई होगी। जिनको अन्य प्रकरण में जमानत प्राप्त नहीं हुई है, वो उन्हें विचाराधीन बंदी के रूप में रोका जाएगा, सजायाफ्ता के रूप में नहीं। और अन्य कोई राज्य के प्रकरण में दंडित किया गया है तो संबंधित राज्य में स्थानांतरण उसको दूसरे राज्य में किया जाएगा।
चुनाव से पहले संत रविदास के मंदिर के शिलान्यास पर कांग्रेस ने सवाल उठाए हैं, जिस पर गृह मंत्री मिश्रा ने कहा कि कांग्रेस सिर्फ वोट के लिए काम करती है, हम चाहते भी नहीं कि कांग्रेस हमारी तारीफ करे। संत रविदास मंदिर की घोषणा आज की नहीं है, बल्कि 6 से 8 महीने पहले की है। सीएम शिवराज ने इसकी घोषणा की थी। गृह मंत्री मिश्रा ने कहा कि हम मान सम्मान के लिए काम करते हैं और कांग्रेस वोट के लिए काम करती है। उन्हें हर चीज में वोट की राजनीति दिखती है। गृह मंत्री मिश्रा ने कहा, संत रविदास के मंदिर के लिए मंगलवार से 5 यात्राएं निकाली जाएंगी। अलग-अलग क्षेत्रों से यात्राएं सागर पहुंचेगी। प्रधानमंत्री narendra modi 12 अगस्त को संत शिरोमणि रविदास जी के मंदिर की नींव रखेंगे।
अच्छा, ऐसा कोई विवरण बताओ जिसमें कांग्रेस ने हमारी किसी चीज की तारीफ की हो। हमें उनसे तारीफ की उम्मीद भी नहीं और हम चाहते भी नहीं। लगातार ऐसा नहीं है कि अभी चुनाव सामने आया है, इसकी घोषणा मुख्यमंत्री जी ने छह आठ महीने पहले ही कर दी।
आप वो जनजाति की बात करते हैं, दलित की बात करते हैं। दो साल पहले, डेढ़ साल पहले अमित शाह जी जबलपुर आए थे। साल डेढ़ साल पहले माननीय प्रधानमंत्री जी यहाँ आए थे। टंटिया भील से लेके रानी कमलावती स्टेशन तक, कमलापति स्टेशन तक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। हम उनके मान और सम्मान के लिए काम करते हैं, कांग्रेस वोटों के लिए काम करती है, इसलिए उसे वोट ही दिखाई देते हैं। हमारे साथ ऐसा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी नीति और सिद्धांत प्रकार अलग है, सेवा का भाव है, विकास का भाव है।
सर अभी हॉलीवुड के
संत रविदास जी महान संत थे, उनकी पांच यात्राएं अलग-अलग दिशाओं से प्रारंभ होने जा रही हैं। ये यात्रा श्योपुर, नीमच, सिंगरौली, बालाघाट सब जगह से होती हुई सागर पहुंचेगी, जहां वैश्विक नेता और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री संत शिरोमणि रविदास जी महाराज के भव्य मंदिर की नींव रखी जाएगी, निर्माण की नींव रखी जाएगी।
गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि madhyapradesh सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए द्वितीय, द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल रहे नॉन पेंशन पूर्व सैनिक और उनकी विधवाओं की सम्मान निधि आठ हजार रुपए से बढ़ाकर पंद्रह हजार रुपए करने का फैसला लिया है। इस समय दो पूर्व सैनिक और एक सौ दस विधवा यानी कुल एक सौ बारह लोगों को ये लाभ मिलेगा। गृह मंत्री मिश्रा ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च किया है। वेबसाइट पर पूरी जानकारी उपलब्ध है। निवेशकों से निवेदन है कि वो डिटेल भरें और पैसा वापस लें। सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी पैसा वापस करने का फैसला आया था।
कांग्रेस कह रही कि लगातार दलित वर्ग के साथ।
द्वितीय विश्व युद्ध में जो नॉन पेंशनर भूतपूर्व सैनिक एवं उनकी विधवाएं थीं, उन्हें आठ हजार रुपया प्रतिमाह सम्मान निधि दी जा रही है। वर्तमान में madhyapradesh के अंदर द्वितीय युद्ध में भाग लेने वाले पेंशनर, भूतपूर्व सैनिक और उनकी विधवा जो हैं, उनकी संख्या एक सौ बारह है, जिसमें से पूर्व सैनिक दो एवं विधवाएं एक सौ दस हैं। जीवन यापन की बढ़ती हुई दिक्कतों को देख करके इनकी आठ हजार से बढ़ाकर राशि पंद्रह हजार रुपये की जा रही है।
माननीय केंद्रीय गृह मंत्री हमारे अमित शाह जी के द्वारा जो सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च किया गया है, निवेशकों के पैसे वापस करने के लिए जिनकी अवधि पूरी हुई है, इसके बारे में सारी जानकारी वेबसाइटों पर भी उपलब्ध है। madhyapradesh के जो भी हमारे निवेशक हैं उनसे प्रार्थना है, निवेदन है कि वो डिटेल भरकर जमा करें और अपना धन वापस ले लें।
आप देख रहे हैं dakhal news.